नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम gamma Voltage के बारे में डिटेल से समझते हैं। जैसा कि हमने इसके दो वीडियो पहले बताया था प्रैक्टिकली करके, उसमें पैनल बूस्टर को यूज किया था, उसमें दिखाया था कि जैसे यहाँ पे ये सिक्स कफ यूज किए गए हैं, ये है सोर्स कफ, और ये जो साइड में तीन कफ देख रहे हैं ये है गेट कफ। इस ये यहाँ पर जो है ये जो लाइनें हैं ये है रो, और ये है जो खड़ी खड़ी लाइनें हैं वर्टिकल, ये है कॉलम। तो ये जो दो लाइनों से मिलकर ये हमारा जो है पैनल डिजाइन होता है, और ये बीच में जो ब्लॉक बनता है इसमें होते हैं पिक्सल, और जितने भी पिक्सल होते हैं उस हिसाब से इसके रेजोल्यूशन होते हैं पैनल के। अब ये हो गया स्क्रीन यहाँ से यहाँ, और ये हो गया सोर्स कफ, ये हो गया गेट कफ। अब आज हम इस सोर्स कफ के बारे में समझेंगे और केवल gamma Voltage का। अब इसमें देखिए gamma Voltage बनते कैसे हैं और इसके काम क्या है, इससे फॉल्ट क्या होता है। फॉल्ट भी हमने वहाँ पे जो gamma Voltage से रिलेटेड प्रॉब्लम आते हैं, जैसे लो कंट्रास्ट और blur image, negative picture, low brightness, white picture, black and white, no picture, ये सारे जो प्रॉब्लम आते हैं इस वोल्टेज से रिलेटेड आते हैं। हमने अपने जो चैनल पे इसके वीडियो भी बहुत पहले negative picture का फॉल्ट था, इसके इंटरनल जो लाइनें शॉर्ट थी उसे मैंने शॉर्ट किलर से आज दो साल पहले दिखाया है। negative picture था और वो था हमारा चौबीस इंच या बाईस इंच का एलईडी टीवी थी, तो उसमें हमने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया था जो negative picture का, वो भी एक शॉर्ट किलर के द्वारा। तो इसके इंटरनल जो शॉर्टिंग था उसे दूर किया था। अब यहाँ पे हम आपको आज जो विशेष बताने वाले हैं ये है, जब अभी दो वीडियो पहले हमने दिखाया था कि इस कफ के सामने ये ब्लू कलर का एक पट्टा आ रहा था, यहाँ पर जैसे हमने इस वोल्टेज को बढ़ाए, यानी AVDD voltage को बढ़ाया, तो वो क्या हुआ कि यहाँ से ना स्टार्ट होके यहाँ से जो है ये पहला जो है, जैसे यहाँ पे एक, एक पट्टा है इसके सामने ऑन हुआ, ऐसे ये यहाँ से ऑन हुआ, ये ऑलरेडी यहाँ पे ऑन है पहले से ब्लू कलर में। फिर यहाँ पे जैसे हमने वोल्टेज को बढ़ाया तो पहले एक ऑन हुआ, फिर और वोल्टेज को बढ़ाया तो दूसरा ऑन हुआ, फिर और वोल्टेज को बढ़ाया तो तीसरा ऑन हुआ, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर पूरा स्क्रीन आ गया। तो ये जितना पे यहाँ पे वोल्टेज होना था, यानी फाइव वोल्ट का पैनल था, तो यहाँ पे हमने जो है बारह वोल्ट यहाँ पे AVDD बनाया, तो बारह वोल्ट पे आके ये जो है ये अपना पोजीशन जो है सही रूप से हो गया। तो हमने वहाँ पे इतना ही आपको बताने का प्रयास किया था कि जैसे हमारा gamma Voltage जो बनता है वो AVDD से बनता है, और AVDD के वोल्टेज में अगर डिफरेंस होता है तो क्या प्रॉब्लम क्रिएट होता है स्क्रीन पे। जैसे उसमें हमने दिखाया, अगर ये वोल्टेज ड्रॉप होता और आपको यहाँ पे मान लीजिए उसमें हमने दिखाया कि ये आठ वोल्ट से दस वोल्ट दस वोल्ट में यहाँ तक ऑन हुआ। अब इसके बाद अगर इसके वोल्टेज को आपको नॉलेज नहीं है तो यहाँ तक तो ऑन है, यानी स्क्रीन यहाँ से यहाँ तक ऑन है और ये स्क्रीन यहाँ तक से ऑन है, तो बीच में ये कफ नहीं काम कर रहा है। तो इसमें आप समझेंगे उस समय कि ये प्रॉब्लम इस कफ में है या इसके इंटरनल जो कोई प्रॉब्लम है ग्लास एरिया में। लेकिन प्रॉब्लम चूँकि यहाँ पे है, जैसा कि हमने उसमें दिखाया है वोल्टेज, अगर आपको यकीन ना हो तो आप कहीं पे इसके वोल्टेज को जी किसी भी एलईडी टीवी में जब आप काम करेंगे तो इसके वोल्टेज को अंतर करके और इस चीज़ को देखें जहाँ पे गेट कफ जो है अधिक लगे हों, तो वहाँ पे आप बारी बारी से देखेंगे कम करके तो इसके इफ़ेक्ट आपको इसके स्क्रीन पे दिखाई देंगे। तो यही चीज़ें हैं कि इसमें डिफरेंस आते हैं AVDD वोल्टेज में, और ये नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी के आधार पे जब यहाँ पे वोल्टेज परफेक्ट रहेंगे, जितना हमारा GAMMA Voltage बनता है, तो GAMMA Voltage का अगर मालूम है तो ये AVDD का मालूम हो जाएगा कि कितना है, क्योंकि GAMMA Voltage फिक्स होते हैं, एक रेजिस्टेंस के द्वारा यहाँ पे फिक्स किया जाता है, और इसमें डिफरेंस हो जाएंगे तो स्क्रीन पे इसके जो है इफ़ेक्ट दिखाई देंगे। कोई भी एक GAMMA Voltage डिस्टर्ब हो जाता है तो वहाँ पे फॉल्ट आपको नज़र आता है सामने। तो ये सारे जो फॉल्ट आते हैं GAMMA Voltage से रिलेटेड, ये सिम्टम है। ये जैसे लो कंट्रास्ट हुआ, ब्राइटनेस बहुत अधिक हो गया या ब्राइटनेस बहुत कम हो गया, तो भी ये वोल्टेज के जितने डिफरेंस होंगे वो सारे इफेक्ट सुनाए मतलब दिखाई देंगे स्क्रीन पे। तो यहाँ पे जिससे वोल्टेज ड्रॉपिंग हुआ तो मान लीजिए यहाँ तक का आपका इमेज नहीं आया, तो ये क्लियर करने के लिए सबसे पहले आप इसके वोल्टेज को ज़रूर ट्रेस आउट करें। फिर आ जाते हैं सेकंड, जैसे किसी किसी में ये वोल्टेज जो प्रॉब्लम होता है GAMMA Voltage का, मान लीजिए ये रेजिस्टेंस ओपन है या इसका जो है वैल्यू शिफ्ट हो गया, तो इसमें भी रीज़न है कि ये जो सामने इसके कैपेसिटर लगे हैं इसके वजह से भी ये रेजिस्टेंस डिस्टर्ब होते हैं। अगर ये रेजिस्टेंस को फिर आपने लगा दिया, पिक्चर सही हो गई, तो कुछ दिन बाद ये फिर प्रॉब्लम आ जाता है, क्योंकि कभी-कभी कैपेसिटर क्या होता है उसमें भी प्रॉब्लम होता है, तो इसके वजह से भी वोल्टेज डिस्टर्ब हो जाते हैं। यानी ये ड्रॉप करेगा तो ये आने वाला यहाँ से वोल्टेज यहाँ पे ड्रॉप हो जाएगा, ठीक है। तो इसको भी, कैपेसिटर को भी ये जो इससे रिलेटेड प्रॉब्लम आते हैं इसे भी चेक करना ज़रूरी होता है। और दूसरी बात ये है कि ये जो GAMMA Voltage जितने भी यहाँ पे बने हुए हैं, ये इसके बाद ऑपरेशनल एम्पलीफायर जैसे 324 आईसी है उससे एम्पलीफाई करके जो है फिर इसके वोल्टेज को आगे दिया जाता है। किसी किसी में इसके कफ के अंदर ही होते हैं, क्योंकि ये GAMMA Voltage जो है दो तरीके का होता है, एक होता है प्रोग्रामेबल और एक होता है नॉन प्रोग्रामेबल। तो नॉन प्रोग्रामेबल में ये मैनुअल तरीके से ऐसे इसको जो है बना के डिज़ाइन किया जाता है। और प्रोग्रामेबल जो होता है उसमें सॉफ्टवेयर के द्वारा उसे इंटरनल फिक्स किया जाता है। और ये Gamma Voltage जो बनता है AVDD से, AVDD का मतलब हुआ ये एनालॉग वोल्टेज डिजिटल ड्राइव। ये डिजिटल ड्राइव जो इसका सिस्टम है, ये इसमें जो स्कैनिंग होता है ये टोटल डिजिटल होता है। ये ज़ीरो वन के फॉर्म में इसमें जो इमेज बनते हैं या जो पिक्सल काम करते हैं ये टोटल डिजिटली है ये। और पिक्चर जो हमारा आता है एनालॉग, उसमें जो ज़ीरो वन के फॉर्म में पिक्चर इन होता है और या डेटा के रूप में इंटर होता है इसके स्क्रीन में, वो आप देखेंगे तो डिफरेंशियल जो सिग्नल है उसके लो वोल्टेज डिफरेंशियल सिग्नल, ये जो दोनों का एनालॉग और डिजिटल को वेरी करके इसमें जो है डिज़ाइन किया गया है। तो इसमें सबसे इसका मेन काम होता है ये हमारा जो कॉलम को ऑन करने का काम करता है, यानी वर्टिकल जितनी भी लाइनें हैं ये स्कैन होती हैं। जैसे वो हमारा ऑन ऑफ ये लाइन ये सामने जो है ये स्कैनिंग करता है हॉरिजॉन्टल, तो ऐसे हमारा ये वर्टिकल में जो है इसका मूवमेंट होता है। और वर्टिकल सोर्स टू ड्रेन, क्योंकि इंटरनल टीएफटी या मॉसफेट जो समझें इसके इंटर्न इंटरनल लगे हैं, जो इमेज बनता है, जो पिक्सल जिससे जलते हैं या जिससे ग्लोइंग होता है पिक्सल, ये इसके सिचुएशन के हिसाब से होता है। अब सिचुएशन क्या है कि ये हमारा जो कलर है, मान लीजिए ग्रीन है, तो ग्रीन बहुत ही हल्का, जैसे यहाँ से ज़ीरो हुआ तो यहाँ जाके दो सौ छप्पन पे जो है ये डार्क हो गया। तो यहाँ बीच से एक हाफ स्क्रीन जो है इधर ले लिया जाता है लो साइड, और इधर ले लिया जाता है हाई साइड। तो हाई और लो करके जो है इसमें दो पार्ट में पिक्चर शिफ्ट होते हैं। तो उसी हिसाब से हमारा जो कलर इमेज बनता है, कलर डार्क या लो, हाई लाइट कलर या डार्क कलर जो भी होता है कलर को, ये ज़ीरो वन के फॉर्म में जब हमारा सिग्नल ये आरजीबी जिसमें से पिक्चर बनते हैं, ये फाइव पेयर वाला, ये जब इन होता है तो उसी में ज़ीरो वन के फॉर्म में डेटा होते हैं और वो डेटा जो है इस गामा के द्वारा ये जो है उसमें सोर्स से ड्रेन की तरफ जाते हैं। और जैसे ड्रेन पे पहुंच के पिक्सल में ये जो है अपना जो इस प्रकार से जो है इसका डेटा होगा उसी प्रकार से इसके पिक्सल ऑन होंगे और उसी प्रकार से इस पे स्क्रीन पे एक ग्राफ बनेगा जिससे पिक्चर हमारी बनती है। तो इसका तो मेन काम हो गया, जिससे हमारा बैकलाइट का होता है कि पीछे से इसके स्क्रीन पे जो रोशनी देने का बैकलाइट का काम, ऐसे ही इसका भी काम होता है। ये कलर के पीछे ब्लैक एंड white picture बनाने का काम होता है गामा का।
अगर ये ब्लैक एंड white picture देखते होंगे सी आर टी टी वी में, अगर ब्लैक एंड वाइट ठीक से सेट नहीं किए होते हैं तो सारे कलर डिस्टर्ब आपको दिखते हैं। किसी के यहाँ पे कुछ अलग दिखाई देता है, आँख का कलर अलग होता है, बाल का कलर अलग हो जाता है सी आर टी टी वी में। वो ब्लैक एंड वाइट लेवल जितना मस्त रहता है उतना ही कलर की प्योरिटी मस्त रहती है। तो ये ब्लैक एंड वाइट जो है इसमें काम करता है ब्लैक एंड वाइट के लिए। इसका जो मेन काम होता है ये ब्लैक एंड वाइट बनाने का पिक्चर का काम होता है, क्योंकि अगर उसमें ज़रा सा भी डिस्टर्बेंस हुआ तो सारे कलर डिस्टर्बेंस हो जाते हैं। तो इसका इफेक्ट आपको इस पर देखने को मिलता है। अब इसमें जो मेन प्रॉब्लम था हमने जो है इसमें बता दिया, क्योंकि ज़्यादातर प्रॉब्लम पैनल से रिलेटेड आते हैं। लाइन जो आता है तो उससे भी क्लियर हो जाता है, खड़ी खड़ी लाइन भी आता है और ये हॉरिजॉन्टल भी लाइन आता है, या कभी-कभी दोनों लाइनें आती हैं। तो इंटरनल जो स्कैनिंग में प्रॉब्लम होता है तो वो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखा दें, इस टाइप के फॉल्ट भी देखने को मिलते हैं। तो हम कुछ जो यहाँ पर लिखा हुआ है इससे आप इसके फॉल्ट को ट्रेस आउट कर सकते हैं। हम इसमें आगे और बताते हैं। इसमें जो इसका AVDD का नेम होता है, अदर जो कोड होता है इसका, ये जैसे AVDD लिखा है तो यहाँ पे AVDD A और बी ए और बी यानी V D A, B S A और HVAA और बी सोर्स। अभी बी सोर्स यहाँ पे जो लिखा हुआ है वोल्टेज सोर्स यानी वर्टिकल सोर्स, यानी वर्टिकल सोर्स मतलब हुआ कि ये जो सोर्स टू ड्रेन इसकी जो रनिंग होगी या जो चलने का काम होगा डेटा, ये सीधे वर्टिकल के रूप में यहाँ से चलता है। तो ये इसका नाम से भी ये क्लियर हो जाता है। तो ये कंपनी के वाइज जो अपने पैनल डिज़ाइन करते हैं उनके अनुसार ये जो है नेम आपको डिफरेंस देखने को मिल सकते हैं, जो कि इस तरीके से है। अब आपको ये क्लियर हो गया कि हमारा जो ये लाइन है ये रॉ है और ये जो है हमारा सोर्स कफ, ये जो लाइन खड़ी खड़ी है ये है कॉलम। तो रो और कॉलम से जो है हमारा ये डिज़ाइन होता है। और इसमें जो ब्लॉक बने हैं इसके बीच में सारे जितने ब्लॉक हैं ये सब एक पिक्सल हैं, यानी सब पिक्सल हैं, तो उसी हिसाब से ये वर्क करता है। तो मेन प्रॉब्लम था ये यहाँ पे वोल्टेज की डिफरेंस को दिखाने का, जैसा कि हमने वहाँ पे बताया है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों, और देखते रहिए। और एक बात आपको बता दें कि जैसे इस फील्ड में आप इन हुए हैं तो इस समय जो सर्किट को आप रीड कर रहे हैं, जो पढ़ रहे हैं, जो समझ रहे हैं, इसको आप देखेंगे कुछ दिन बाद इसको समझने का, जैसे जैसे इसके डीप में जाएंगे तो आपको समझने का जो तरीका है वो चीज़ें एक अलग फील कराएंगी। वो कब? क्योंकि जो अभी आप जैसे नए हैं तो उसको कम समझ पा रहे हैं, लेकिन यही कुछ दिन बाद इसको आप जो है एक अलग तरीके से समझेंगे। क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत सारे सर्किट डायग्राम आज भी वही हैं, लेकिन हम जब उस समय उसको रीड करते थे तो उसको एक दूसरे तरीके से समझते थे, लेकिन आज वो उसको हम देखते हैं तो मेरा समझने का नज़रिया उसमें चेंज हो गया। यानी सर्किट तो वही है, केवल यहाँ पे समझ चेंज हो गया उसको देखने का जो। तो पहले तो हमको नॉलेज था नहीं, ना ही उसके बारे में हमको बताया गया उतना डीपली, लेकिन हमारा जो इंटरनल फीलिंग से जो चीज़ें आती हैं वो चीज़ देखने और सोचने समझने का जो है एक बहुत अच्छा ऑप्शन मिल जाता है, जो सेल्फ होता है रीडिंग। हम लोग मान लीजिए किसी के बताने से हमको एक रास्ता मिलता है, लेकिन उसमें अपनी फीलिंग को ज़रूर देखें, ज़रूर समझें। जैसे हमने यहाँ पे बताया कि वोल्टेज को डिफरेंस करने पे यहाँ पे इतने ही तक आकर जलेगा, यानी ये स्क्रीन के बाद इतना खाली रहेगा। तो मेरे कहने पे अगर आपको नहीं वो है तो आप इसको एक बार करके देखेंगे, इसको यानी वोल्टेज को वैरी करके देखेंगे तो उस पर जो स्क्रीन पे इफ़ेक्ट पड़ेगा तो उससे और भी क्लियर समझ में आता है कि इसके वोल्टेज अगर कम हो जाए तो क्या है, क्योंकि वोल्टेज के ही ज़रा सा डिफरेंस से इसमें आपको बहुत सारे डाउट क्लियर होने लगते हैं कि हो सकता है इसके पैनल के इंटरनल फॉल्ट हों। तो जितने भी इंच के हमारे टीवी हैं उनके वोल्टेज को एक डेटा वाइज जो है उसे नोट कर लें और उसे मेमोरी में हमेशा रखें कि यहाँ पे इतना वोल्टेज होना चाहिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you दोस्तों।